Hey everyone, welcome to Talent Funda. मैं हूं Shiva Sharma और आज हम करने वाले अपने 10th की इंग्लिश एमपी बोर्ड का चैप्टर नंबर 7, जिसका नाम है Report_of_an_Adjudged_Case, और इसे लिखा है किसने? विलियम कॉपर ने। सो आज हम इसी को पढ़ने वाले हैं, इसी पोएम को कवर करने वाले हैं। सो यार शुरू करने से पहले मैं आपके इंग्लिश के 6 चैप्टर ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं, आप उन्हें जाके देख सकते हैं और अपनी तैयारी कर सकते हैं। सो वीडियो के लास्ट तक में बने रहिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कुछ इंपॉर्टेंट वो क्या है जिनका यूज़ करके आप एग्जाम में एक अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। So Report_of_an_Adjudged_Case, ठीक है, ये काफ़ी मज़ेदार पोएम है विलियम की, आपको इसको पढ़ के काफ़ी मज़ा आने वाला है, ठीक है, काफ़ी ह्यूमरस वे में इसे लिखे गई है, फनी तौर पे, ठीक है। और आज हम इसी को देखेंगे और इस पे एक मुद्दा क्रिएट हुआ था, ठीक है, जिसमें बताया गया है कि नोज और आइज, ठीक है, कि इन दोनों के बीच एक विवाद छिड़ा हुआ है स्पेक्टिकल्स को लेके, चश्मे को लेके, है ना, कि चश्मे पे हक ज़्यादा किसका है, क्या वो नोज़ का है या तो वो आइज का है। तो पूरी पोएम में अपन इसी को देखने वाले हैं। और विलियम ने जो पूरा सेट किया है माहौल यहाँ पे, वो एकदम कोर्ट रूम का दिया हुआ है बैकग्राउंड, ताकि हम सारी चीज़ों को देख सकें। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं थोड़ा सा विलियम कॉपर के बारे में। विलियम कॉपर यार, इनका जन्म 26 नवंबर 1731 को हुआ था, ठीक है, इंग्लैंड में। और 25 अप्रैल को, ठीक है, एट the age of 68 इनकी मृत्यु हो गई थी, ख़त्म हो गए थे ये। एजुकेशन इनकी हुई थी वेस्टमिंस्टर स्कूल में, ठीक है। ऑक्यूपेशन से ये पोएट थे और साथ ही साथ लॉयर भी थे विलियम। स्क्रीन पे आप देख सकते हैं इनकी फ़ोटो, कुछ ऐसे दिखा करते थे विलियम। सो चलिए अब देखते हैं इनकी पोएम। सो जैसा कि मैंने बताया कि एक विवाद यहाँ पे छिड़ा हुआ है नोज एंड आइज के बीच में, ठीक है, किसको लेके, स्पेक्टिकल्स को लेके। और आप देखेंगे यहाँ पे कि टंग को यहाँ पे एज अ लॉयर बनाया गया है, लॉयर रखा हुआ है, और ईयर जो है वो यहाँ पे चीफ है, जज का काम कर रही है, ठीक है। सो अपन इसी चीज़ों को देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Between nose and eyes, a strange contest across the spectacle set them unhappily wrong. The point in dispute was all the world knows to which the sad spectacle ought to belong. ठीक है, अब यहाँ पे एक अजीब सा स्ट्रेंज सा, ठीक है, विवाद है, ठीक है, प्रतिस्पर्धा बोल सकते हैं, किसके बीच छिड़ी हुई है, आईज एंड नोज के बीच में, कि ठीक है कि जो स्पेक्टिकल्स है उस पे हक किसका है, नोज का कि आईज का। और ये जो मुद्दा है, विवाद जो है, डिस्प्यूट जो है, वो पूरा संसार जानता है कि एक्चुअल में जो स्पेक्टिकल्स है वो किसको बिलोंग करता है, ठीक है, ऐसा कहना है।
सो ये तो बात हुई पहले स्टैंजा की। अब चलिए दूसरे स्टैंजा में देखते हैं। So the tongue was the lawyer and argued the cause with a great deal of skill and a wig full of learning, while Chief Baron it set to balance the laws, so famed for his talent as nicely discerning. अब भाई यहाँ पे टंग को लॉयर बनाया गया है, ठीक है, और उसके बाद जो है इस मुद्दे पे बात करेंगे ये, ठीक है। एंड इसके बाद जो ईयर है उसको लॉस को देखने के लिए, नियमों कानूनों को देखने के लिए, बैलेंस करने के लिए एज अ जज बनाया गया है, ताकि वो एक सही डिसीजन ले सके अपने टैलेंट के बेस पे, ठीक है। सो ये तो बात हुई सेकंड स्टैंजा की, जहाँ पे टंग लॉयर का रोल निभाने वाली है एंड ईयर जो है वो क्या करेंगे, जज करेंगे इनके। सो चलिए अब देखते हैं थर्ड स्टैंजा अपना। In behalf of the nose, आप देखिए लॉयर कौन है, टंग है। सो अब यहाँ पे एक चीज़ आप देखेंगे कि जब दो पार्टीज लड़ती हैं तो वकील अलग-अलग होते हैं, बट यहाँ पे टंग दोनों की तरफ से बोलने वाली है, नोज की तरफ से भी और आइज की तरफ से भी, सोचिए, है ना। तो सबसे पहले जो टंग है, ठीक है, अपनी बातें रखती है नोज के लिए। It will quickly appear and your lordship, he said, will undoubtedly find that the nose has had a spectacle always in wear, which amount to the possess and time of mind. अब यहाँ पे भाई टंग बोलती है कि जज साहब, ठीक है, लॉर्ड, माय लॉर्ड, ठीक है, इस पे कोई शंका नहीं है, इस पे कोई संदेह नहीं है कि हमेशा से, ठीक है, जो हक रहा है नोज का स्पेक्टिकल्स के ऊपर, वो हमेशा से रहा है, काफ़ी लंबे समय टाइम से, ठीक है। सो ये यहाँ पे अपनी बातें रखती क्योंकि काफ़ी लंबे समय से, ठीक है, काफ़ी लंबे समय से नोज का ही हक रहा है किस पे, स्पेक्टिकल से, और हम ये देखते भी आ रहे हैं, तो इस पे कोई संदेह करने वाली बात नहीं है। सो यहाँ पे वो बोलती हैं अनंत। चलिए देखते हैं आगे क्या होता है। अब आगे होता है then holding the spectacles up to the court. अब क्या करती है, उसको उठा के दिखाती है चश्मे को, ठीक है, कि आप देखिए भाई इस चश्मे को जज साहब, और आप ऑब्जर्व कीजिए कि ये जो है वो क्या बने हुए हैं, स्ट्रेडल से बने हुए हैं। यार स्ट्रेडल आपने देखा होगा कि नोज के बीच में जब अपन, अ, स्पेक्टिकल्स पहनते हैं तो फ्रेम बना हो रहता है, डिज़ाइन किया हुआ रहता है, डिज़ाइन की आपके नोज पे वो फिट हो जाए, ठीक है, उसी को अपन क्या बोलते हैं, स्ट्रेडल बोलते हैं। As wide as the ridge of the nose, in short design to sit close to fit just like a saddle. अब वो बोलते हैं आप उस डिज़ाइन को देखेंगे, ठीक है, सो आप पाएँगे कि वो नोज के लिए ही बना है, ठीक है, और इन शॉर्ट अगर मैं कहूँ तो ये बिल्कुल सैडल की तरह है। सैडल आपने देखा होगा, घोड़े की जो जीन होती है एकदम उस पर फिट बैठती है, वैसा ही कुछ होता है, इसलिए उन्होंने डायरेक्टली बोल दिया कि आप सैडल जैसा पाएँगे। ठीक है, अब आगे क्या होता है, अब अगेन, ठीक है, would your lordship a moment suppose 'tis, 'tis means होता है यहाँ पे इट्स के लिए लिया गया है, ठीक है, a case that has happened and may be again that the wishes is the countenance had a note a nose, pray who would और who could wear spectacles then. अब बोलते हैं, ठीक है, कि जज साहब, ठीक है, एक बार आप फिर से सोचिए, ठीक है, अ मोमेंट सपोज आप मान लीजिए कि ये जो क्या केस है अभी जो हो रहा है, ठीक है, ये शायद बाद में फिर होगा, ठीक है, लेकिन अगर आप सोचिए अगर नाक ही ना होती, मतलब उनका कहना था कि नोज ही ना होती तो स्पेक्टिकल्स कौन पहनता, ठीक है, कौन पहनता स्पेक्टिकल्स। सो ये अपनी बातें टंक ने नोज के लिए रखी, हालाँकि अगर नाक ही ना होती तो कौन पहनता। सोचिए इसे जिस व्यक्ति की नाक है वो तो चश्मा पहनेगा ही, तो इस पर ज़्यादा हक किसका बनता है, नोज का बनता है। सो अब नेक्स्ट देखते हैं। अब वो बोलते हैं कि on the whole it appears and my argument shows with the reasoning the court will never condemn that the spectacles plainly were made of for the nose and the nose was plainly intended for them. अब भाई टंक बोलते हैं कि यार जो मेरा आर्ग्यूमेंट्स है, ठीक है, जो मेरे तर्क हैं, जो बातें मैं अपनी रख रही हूँ, इसे पे अपन विवाद नहीं कर सकते, निंदा नहीं कर सकते इस चीज़ की, ठीक है। ये क्लियर है कि जो स्पेक्टिकल्स है, जो चश्मा है, वो किसके लिए बना है, नोज के लिए बना है, और जो नोज है वो किसके लिए बनी है, चश्मे के लिए बनी है। सो क्लियरली यहाँ पे कह दिया गया। अब चलिए देखते हैं आगे क्या होता है। अब आगे, अब आगे बोलते हैं कि then shifting his side as a lawyer knows how he pled again in behalf of the eyes, but what were his arguments few people know, for the court did not think they are equally wise. अब देखिए, अब यहाँ पे क्या होता है कि अब लॉयर, एज अ लॉयर उसे अपने दोनों तरफ से बातें रखनी थी, तो अब वो बातें रखता है किसके लिए, आइज के लिए। कौन, टंग, जो लॉयर है वो आइज के लिए अपनी बातें रखती है, ठीक है। लेकिन अब कुछ लोग जो थे वो जानते थे कि इस आर्ग्यूमेंट्स का मतलब अब इस दलीलों का, इन बातों का कोई मतलब नहीं है।
ठीक है। और अगर अब, आ, कुछ बोलती भी है लॉयर, टंग आइस के लिए, सो वो लोग समझ रहे थे कि इक्वली ये वॉइस नहीं होगा, मतलब कोई भी इनके लिए समानता नहीं होने वाली दोनों में, है ना। अब लास्ट स्टैंजा जो डिसीज, डिसाइड करता है, ठीक है, डिसीजन यहाँ पे लिया जाता है। सो बोलते हैं, so his lordship decreed with a great solemn tone, decisive and clear without an if or but, that whenever the nose put his spectacles on by daylight and candlelight, eyes should be shut. अब देखिए, अब लास्ट में जो ईयर है वो अपना फैसला सुनाते हैं, ठीक है, काफ़ी डिक्रीड मैनर में, ठीक है, और उसके बाद काफ़ी सोलेमन टोन में, मतलब एकदम शांत वे में वो क्या करते हैं, डिसीजन देते हैं अपना, डिसीव यानी कड़ा एंड क्लियर कुछ, और उसके बाद वो बताते हैं कि जब भी, ठीक है, नोज जो है वो स्पेक्टिकल्स पुट करेगी, मतलब नीचे नोज से स्पेक्टिकल को उतारा जाएगा, तब आइज को क्या होना होगा, शट होना होगा, मीन्स बंद होना होगा। सो ये डिसीजन लास्ट में आता है किसके द्वारा, एयर फैसला सुनाते हैं कि जब भी स्पेक्टिकल्स को उतारा जाएगा नोज से, चाहे वो दिन का टाइम हो या कैंडल लाइट का टाइम हो, आइज को क्या होना होगा, शुट शट होना पड़ेगा। तो ये थी आपकी पोएम, ठीक है, Report of an Adjudged Case. Hope आपको सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी और आपको समझ में आया होगा। अगर आपके कुछ भी डाउट है या फिर कुछ भी, तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में नीचे पूछ सकते हैं। तो चलिए आप देखते हैं कुछ वोकैब जिनका यूज़ करके आप अपने आंसर में राइटिंग करेंगे और एक अच्छा स्कोर कर पाएंगे। तो सबसे पहले देखते हैं स्ट्रेंज। स्ट्रेंज का मतलब होता है अजीब। स्पेक्टिकल्स का मीन्स मैंने आपको बताया चश्मा होता है इसका मतलब। लॉयर मीन्स वकील को बोलते हैं। आर्ग्यूड मीन्स अपने दलीलें बातें रखना, ठीक है, बहस भी बोल सकते हैं आप, तर्क भी बोल सकते हैं। लॉस मतलब होता है कानून। स्ट्रेडल्स मैंने बताया आपको जीन होता है। सैडल्स मतलब जीन जो घोड़े को पहनाते हैं अपन। इंटेंटेड मीन्स होता है इरादा, और डिक्रीड मीन्स होता है फैसला। सोलेमन मीन्स होता है गंभीर, और डिसीव मीन्स होता है कड़ा। सो ये था ये थी आपकी पोएम। होप आपको सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी और इन वोकैब का आप यूज़ करेंगे अपने आंसर को बनाते हुए लिखने के लिए। और आप के लिए एक और चीज़ यार, जब भी आप पोएम या कोई भी चैप्टर याद कर रहे हो, सो मेक श्योर कि आप पोएम का नाम के साथ साथ राइटर का नाम और राइटर के बारे में थोड़ा सा ज़रूर पढ़ें, क्योंकि आपके एग्जाम में जब वन मार्कर क्वेश्चन में ये हमेशा बन जाते हैं, इसलिए आप कोशिश कीजिए कि आपको वर्ड्स भी याद रहें एंड पोएट एंड पोएम के नाम तो काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हैं। सो होप आपको सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। अगर आपके कोई डाउट है तो नीचे आप कमेंट करके पूछ सकते हैं मुझसे, और आप हमारे Telegram चैनल को भी फॉलो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको लिंक दे दूंगा। सो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you, go hit and like the subscribe button. Thank you for watching.